Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सब लोग आ चुके हैं यहाँ पर MOCK TEST के लिए, वेरी गुड। तो देखिए ये हम लोगों का MOCK TEST 12 है, समझ रहे हैं, MOCK TEST 12। हम लोग 12 MOCK TEST कर लिए हैं। देखिए अभी यूट्यूब का नोटिफिकेशन आया है, वेरी गुड। तो इसका मतलब सबके पास नोटिफिकेशन भी आ गया होगा। तो एक चीज़ आपको यही बताना है कि अब एक जो है फीडबैक जो आप लोगों की तरफ से मिल रहा है कि अब जितने भी लोग हैं वो सब लोग अब सीरियस होकर अब तैयारी करना स्टार्ट कर दिए हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, सब लोग सीरियस होकर तैयारी स्टार्ट कर दिए हैं। एक कॉमन क्वेरी आ रहा है MOCK TEST के रिगार्डिंग, जिस पे मैं एक वीडियो आपको बनाने वाला हूं कि आखिर रीज़न क्या होता है कि जब आप बिना टाइम के MOCK TEST बनाते हो उस टाइम पे आपसे क्वेश्चन बनते हैं, और जब आप MOCK TEST बनाते हो तो एक घबराहट होती है और परफॉर्मेंस जो आपका ठीक नहीं आता है, जो इसकी वजह से जो है आपको प्रॉब्लम आता है। तो इस पे एक मैं आपको वीडियो और एक आपको प्रॉपर गाइडेंस आपको देने वाला हूँ कि किस तरीके से आपका माइंडसेट होना चाहिए। समझ में आ रहा है? तो चलिए आज भी बहुत बेहतरीन क्वेश्चन सब हैं, आप लोग बस जो है रेडी हो जाइए अब MOCK TEST के लिए। जितने भी लोग अभी लोग अभी तक नहीं आए हैं वो सब जो है जल्दी से आप लोग आ जाइए। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का पहला क्वेश्चन के साथ। सबको मेरे तरफ से good evening all of you. तो आप लोग रेडी हैं तो एक बार आप थम्स अप करके यस बोलिए कि yes sir we are ready. अब आप जो है स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, ओके। चलिए तो स्टार्ट कर दिया जाए, वेरी गुड। तो चलिए आपके सामने आने जा रहा है आज का पहला क्वेश्चन, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। तो पहला क्वेश्चन जिसको आपको बनाना है विद इन जो है 25 सेकंड्स में इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। वेरी गुड, चलिए very good. Khir Sagar Raut sir 25 days में हो सकता है ना करेक्ट? डेफिनेटली होगा, उसमें सोचना ही नहीं है। यस सर, सब लोग रेडी हैं, वेरी गुड। चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। आज बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कट ऑफ मैं आपको बाद में बताऊंगा कि इस MOCK TEST का आपका कट ऑफ कितना है और कितने लोग जो है कट ऑफ क्लियर किए हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है और यहां हो गया आपका टाइम फिनिश। देखिए इस क्वेश्चन का अप्रोच क्या था वो समझिए आप कि जैसे कि यहां पर 24 था तो 24 इंटू थ्री बाई टू करने से, समझ रहे हैं आपको, इसको कट कीजिए 12, 12 थ्री का कितना होता है 36, 36 दिया हुआ है। उसी तरीके से 36 को आप थ्री बाई टू वापस से कीजिएगा तो 18 थ्री ज़ा 54, यानी कहीं ना कहीं आपका थ्री बाई टू से सब हो रहा है। तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर टू में आपका 44 फोर इंटू थ्री बाई टू करेंगे तो 66 और यहाँ भी करेंगे तो 99, यानी कि ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर जिस जिन लोगों ने भी दिया है उन सब का करेक्ट है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत तो बहुत धमाकेदार हुई है आप लोगों की। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर टू जिसको आपको 20 सेकेंड्स में बनाना है कि वीट है, राइस है, क्रॉप है, ठीक है, कौन सा यहां पर फिगर आपके बनने वाला है। ये आपका वेन डायग्राम पे बेस्ड क्वेश्चन होता है जो कि आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन तो फिक्स्ड रहते हैं आपको।
और देखिए यहाँ पर हो गया आपका टाइम फिनिश, ठीक है। फिगर आपका क्या बनेगा आपका, देखिए यहाँ पर ये हो गया आपका क्रॉप, ये हो गया वीट और ये हो गया आपका राइस, ठीक है। ये वाला फिगर आपका बन रहा है। और देखिए टू का ऑप्शन नंबर थ्री जो है यहाँ पर जिन लोगों का भी आया है उन लोगों का करेक्ट है, वेरी गुड। चलिए सेकंड क्वेश्चन में धमाकेदार रहा आप लोगों का। क्वेश्चन नंबर थर्ड आ चुका है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, फिफ्टीन सेकेंड्स में इसको बनाना है। सच बताएं तो ये सब क्वेश्चन को आप टारगेट कीजिए दस सेकंड में सॉल्व करने का, ठीक है ना। फिफ्टीन सेकेंड्स लेकिन काफी है, वेरी गुड। चलिए टाइम तो हो गया फिनिश। देखिए यहाँ पर इसलिए मैंने बोला कि देखिए यहाँ पर आपका T है, वन लेस हुआ आपका S, one less हुआ R, one less हुआ Q, one less होगा तो आएगा आपका P। अब आपको जैसे ही P आया तुरंत आप ऑप्शन चेक करेंगे कि P की शुरुआत यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट हो गया। तो ये सब क्वेश्चन में टाइम लगना नहीं चाहिए। और देखिए हमारे जितने भी रॉक स्टार लोग हैं उनका स्पीड तो देखिए कितने तगड़े तरीके से उनका आंसर आ रहा है, very good. Question number four आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फोर को आपको बनाना है विद इन ट्वेंटी सेकेंड्स में, ठीक है, विद इन ट्वेंटी सेकेंड्स में। यहाँ पर वसु ऊ का कहना है हेलो सर जी मैं नया हूँ यहाँ पर, welcome वसु। जितने भी लोग नए हैं जो आज पहली बार आ रहे हैं उन सबका welcome है। बहुत सही प्लेटफॉर्म पे आप हैं जहां पर आपके लिए पूरे अच्छे तरीके से दिन रात मेहनत किया जा रहा है ताकि आपकी सफलता मेरा संकल्प, समझ रहे हैं ना। इसीलिए यहाँ देखिए आपका 95 है, 95 में अगर हम 46 ऐड करते हैं तो आपका 141 आता है, समझ रहे हैं। और 141 में और जो है सॉरी 141 आ गया आपका, फिर नेक्स्ट है आपका 87, 87 में भी जब हम 46 ऐड किए तो आपका कितना आएगा 133, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी जो कि यहाँ पर आ रहा है वो है आपका करेक्ट। तो 4 का भी सी सबका करेक्ट आंसर आ गया, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 5 आपके स्क्रीन पर आ चुका है और इस क्वेश्चन को भी विद इन 15 सेकेंड्स में आपको बनाना है, विद इन 15 सेकेंड्स में आपको बनाना है इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए टाइम हो गया फिनिश। जब भी आपके सामने इस टाइप का क्वेश्चन आए किसी भी एक को आप पकड़ लीजिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आपको पकड़ना है तो आप पकड़िए यहाँ पर एन को, सबसे पहले एन को टारगेट कीजिए। तो एन एक आपका बढ़ के यहाँ आया, फिर यहाँ आया, तो अब आपका यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पर ये नहीं है और ये नहीं है, यानी कि दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गए। सेकंड पकड़िए आप वन को, तो वन फिर एक यहाँ हुआ, यहाँ हुआ, तो अब आपका यहाँ आएगा। तो ये आपका सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर टू में है, इसका मतलब आपका टू जो होगा ऑप्शन वो करेक्ट होगा। तो फाइव का ए जो है बहुत लोग आंसर दे रहे हैं जल्दबाजी में, जो कि प्रिंस ने भी गलत दे दिया आंसर।
बाकी यहाँ पर तनु, यहाँ पर शीतल सा, गुंजन, सब लोगों का जो आ रहा है करेक्ट आंसर टू। तो यही ध्यान रखना है, कभी-कभी क्वेश्चन इजी होगा तो थोड़ा सा जो है एक बार रीचेक आपको करना जरूरी है, बट कोई नहीं, मिस्टेक होता रहता है। देखिए यहाँ पर गलती कीजिएगा कोई दिक्कत नहीं है, बे बेझिझक गलती कीजिए अगर आपको नहीं आता है तो, लेकिन एग्जाम में नहीं होना चाहिए। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स। बहुत अच्छा क्वेश्चन है तो ध्यान से आपको बनाना है और इस क्वेश्चन के लिए आपको मिलता है ट्वेंटी सेकेंड्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि आपका पेपर फोल्डिंग का क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स ले लीजिए क्योंकि ज़्यादा हड़बड़ी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में बनाइए इस क्वेश्चन को। और इस तरीके से हो गया टाइम फिनिश। एक चीज़ तो देखिए, इस फिगर को देखकर आप समझ गए कि ये फिगर आपका पूरा क्लोज में बनने वाला है, चार जगह, ये नाइन आपके चार जगह बनेंगे। तो देखिए यहाँ पर आपका ये है ऐसे बना हुआ इसमें, तो जब ये होगा तो ये आपका ऐसे में बनेगा, समझ रहे हैं? तो देखिए आप बस एलिमिनेट करना स्टार्ट कीजिए, ये दोनों सेम टाइप से है, ये नाइन आपका नाइन सेम डायरेक्शन में कट कीजिए इसको आप, ये दोनों अपोजिट है, कट कीजिए, ठीक है। अब आपके सामने वन और यहाँ पर आपका बचा कितना, और लास्ट आपका डी बचा। अब यहाँ पर आपको मिलाना है, तो देखिए ये फिगर आपका ऐसे में आएगा, ये फिगर अपोजिट में जाएगा तो ऐसे बनेगा आपका, ठीक है, और फिर ये बनेगा, यानी कि यही आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका करेक्ट आया, तो सब लोगों का बी आया है correct, very good. Next question यहाँ पर सेवन आ चुका है आपके स्क्रीन पर और सेवन क्वेश्चन को बनाना है विद इन ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में। विद इन ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में क्वेश्चन नंबर सेवन को आपको बनाना है। और यहाँ पर जो आंसर आप लोगों का आ रहा है वो भी तो एकदम सही ही आ रहा है, सबके बी आंसर आ रहे हैं। जितने भी नए स्टूडेंट हैं सबका welcome है, सबका welcome है। प्रैक्टिस करो, बेझिझक प्रैक्टिस करो। यहाँ पर कंटेंट तो पूरा भरा हुआ है आप लोगों के लिए, पीडीएफ सब आपको मिल रहा है ना टाइम टू टाइम। देखिए कल मैं सोच रहा हूँ आपके लिए कि एक लाइव सेशन लें और लाइव सेशन में आपसे ये पूछें कि आप लोगों को इस वक्त में क्या-क्या मटेरियल, क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत है। एक वीडियो बनाकर सबका जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करना ज़रूरी है, समझ रहे हैं ना। चलिए यहाँ पर देखिए स्टेटमेंट है कि सम एप्पल, सम एप्पल जो है ये आपका मैंगो है, ठीक है, और सम मैंगो जो है वो आपका बनाना है। कंक्लूजन में आइए आप कि सम बनाना और एप्पल, तो सम बनाना एप्पल नहीं है। फिर आपका दे रहा है नो बनाना और एप्पल, ये भी आपका नहीं है, मतलब कि ये ईदर का केस आ गया। फिर ऑल बनाना और मैंगो तो नहीं होगा, यानी कि ईदर वन और टू जो है यहाँ पर आपका करेक्ट होगा, जो कि यहाँ पर सब लोगों का आंसर आया होगा। लेकिन यहाँ पर I am S S R ने गलत आंसर दिया है, बाकी लोगों का तो सही आंसर यहाँ पर आ रहा है, वेरी गुड। ईदर का यहाँ पर केस है, याद रखिए आप, कंफ्यूजन अगर आपको होता है तो एक बात याद रखिए आप कि जैसे कि some banana are apple, no banana are apple, ये banana banana apple apple same दिख रहा है, यहाँ पर सम यहाँ नो दिख रहा है, तो ये हमेशा आइदर का ही केस बनेगा, समझ में आ रहा है, ये आइदर का ही केस बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट।
देखिए क्वेश्चन नंबर एट आपका कैसे बनेगा कि कोई सर्टेन कोड में बोट को लिखा गया है थर्टी एट, तो रिकॉर्ड को कितना में लिखा जाएगा। थर्टी सेकेंड्स का आपके पास टाइम है, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दीजिए। बोट को थर्टी एट लिखा गया है तो रिकॉर्ड को क्या लिखा जाएगा। ट्वेंटी सेकेंड्स नहीं, थर्टी सेकेंड्स नहीं, ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए क्वेश्चन है, उससे ज़्यादा में ये आपका नहीं बनेगा। चलिए टाइम फिनिश है, क्योंकि प्लेस वैल्यू तो अब तक आप लोगों को सबको याद आ जाना चाहिए। यहाँ पर चांदनी गुप्ता का कहना है कि सर आइदर का केस कैसे हुआ, आइदर का केस कैसे हुआ समझा देते हैं एक मिनट, क्योंकि जिसको नहीं समझ में आएगा उनको भी तो साथ में लेके चलना है ना। देखो कहने का मतलब है कि यहाँ पर बनाना है, ठीक है, सम एप्पल जो है मैंगो है, ठीक है, सम एप्पल जो है ये आपका मैंगो है और सम मैंगो जो है वो आपका बनाना है, ठीक है। कंक्लूजन पढ़ो कि सम बनाना आर एप्पल, आप देखो ये आपका बनाना का ये फिगर है, तो सम बनाना क्या एप्पल है? नहीं है, दिख रहा है ना, नहीं है। फिर कह रहा है कि नो बनाना आर एप्पल, क्या नहीं है बनाना एप्पल, तो ये भी आप नहीं कह सकते हो। तो भाई कोई ना कोई तो केस होगा ना, तो आइदर तो हो ही सकता है ना कि या तो ये इसके साथ सटेगा नहीं तो नहीं सटेगा। और आइदर का केस इसलिए भी होता है कि क्योंकि सिलोलिज्म में पॉसिबिलिटी का भी केस आता है, पॉसिबिलिटीज़ में भी ये आपका बन सकता है, समझ रहे हैं, ये पॉसिबिलिटीज़ में भी आपका बन सकता है, तो इसीलिए जो है ये आइदर का केस आता है। बस आपको ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, आप बस ध्यान रखो कि जब भी, भी सम और नो रहे, बनाना एप्पल ये आपका सेम रहे, आइदर का केस आपका बनेगा, ठीक है। यहाँ पर बात करें हम क्वेश्चन नंबर एट के लिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन था कि बोट का देखिए बी का प्लेस वैल्यू टू, फिफ्टीन, वन, ट्वेंटी सबको ऐड कीजिए, थर्टी एट आपका आ जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से रिकॉर्ड को सबको ऐड कर दीजिए, सिक्सटी थ्री आपका आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। वेरी गुड, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन नंबर नाइन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपको बनाना है ट्वेंटी सेकेंड्स में। ऑड वन आउट का क्वेश्चन है कि यहाँ पर आपके क्या होने वाले हैं, ऑड वन आउट का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेंशन की बात नहीं है। देखो यहाँ पर सीधा सीधी बात है कि जो सी एक्स है, सी एक्स देखते हम समझ गए कि सी का प्लेस वैल्यू थ्री, एक्स का प्लेस वैल्यू ट्वेंटी फोर, यानी कि ये एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है। उसी तरीके से एफ यू एक दूसरे का अपोजिट है, I R एक दूसरे का अपोजिट है, लेकिन एच टी आपका अपोजिट नहीं है, क्योंकि एच का प्लेस वैल्यू ट्वेंटी होता है, सॉरी टी का प्लेस वैल्यू ट्वेंटी होता है और एच का प्लेस वैल्यू एट होता है, तो ये तो ट्वेंटी एट हो गया। और अपोजिट होने का कंडीशन क्या है, ट्वेंटी सेवन होना चाहिए सम आपका, तो एच टी जो है यहाँ पर अलग हो गया, जो कि यहाँ पर सबका आंसर करेक्ट आ रहा है। वाह क्या बात है, परफॉर्मेंस सॉलिड है यहाँ का। क्वेश्चन नंबर टेन आ चुका है आपके स्क्रीन पर, with in twenty second, twenty five seconds में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। चैलेंज को एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दो आप लोग, तेजी में बनाना स्टार्ट कर दीजिए।
थर्टी सेकेंड्स में इसको सॉल्व करना है। चलिए टाइम हो गया आपका टेन का फिनिश। देखिए कितना अच्छा यहाँ पर लॉजिक है कि ओ, देखिए ओ आपका फिफ्टीन होता है प्लेस वैल्यू, यानी कि हम ट्वेल्व ऐड करेंगे तो ये इसका अपोजिट हो जाएगा ट्वेंटी सेवन में। देखिए एल दिया हुआ है, भी का अपोजिट यहाँ पर ई हो गया, आर का, भी का अपोजिट ई, फिर ई का अपोजिट भी, यानी कि एक दूसरे के ये रिवर्स में आपको दिया हुआ है, समझ रहे हैं। तो उसी तरीके से मोबाइल, मोबाइल का आपका एन हो जाएगा, एम का अपोजिट ओ का आपका एल हो जाएगा, तो एन एल से आपका स्टार्ट है, एन एल यहाँ भी नहीं है, एन एल यहाँ भी नहीं है, एन एल यहाँ भी नहीं है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है जो कि सब लोगों का सही आ रहा है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, यूनाइटेड स्टेट्स, जर्मनी, इंडिया और कनाडा। क्या होगा आपका right answer? Odd one out का क्वेश्चन है, यहां पर अलग कौन है आपका? चलिए ये काफी अच्छा क्वेश्चन हो गया आपके लिए, 15 सेकंड्स में आपको बनाना है। चलिए टाइम हो गया है फिनिश। ये आपके नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में होगा जो कि नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन होगा, तो आप दो ही ऑप्शन है, या तो इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट लेंगे या इस क्वेश्चन को आप स्किप करेंगे, समझ रहे हैं। देखिए यूनाइटेड स्टेट्स, जर्मनी और कनाडा, ये सब जो हैं ये आपके जी सेवन कंट्री के मेंबर हैं, ठीक है। ये सभी जी सेवन मेंबर्स हैं। जी सेवन में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं? तो यूनाइटेड स्टेट्स आता है, यूनाइटेड किंगडम आता है, इटली आता है, जापान आता है, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, लेकिन इंडिया जो है वो आपका नहीं आता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट होंगे यहाँ पर जो कि सोचेंगे कि चलो ये बाहर का है, इंडिया अपना अलग हो गया, तो ये आपको टिक मार देंगे। तो क्या होगा कि एक ऐसा बच्चा होगा और तीन टाइप के बच्चे होंगे। एक ऐसा बच्चा होगा जिसको नहीं आएगा वो स्किप कर देगा, दूसरा बच्चा होगा जिसको नहीं आया वो क्या करेगा, तुक्का लगा देगा। तो यहाँ पे इंडिया मान के चलिए उसने तुक्का लगाया, और ये वाले बच्चे होंगे जो यूनाइटेड स्टेट्स में तुक्का मार दिए, फायदा किसको हो जाएगा, इसको हो जाएगा। तो कुछ कुछ ये भी क्वेश्चंस होते हैं जो कि किसी के लक पे हो जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपके सामने आ चुका है, विद इन ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को यहां पर आपका क्या होने वाला है, विद इन ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में इस क्वेश्चन को कौन-कौन लोग सॉल्व करने वाले हैं, थोड़ा देख लेते हैं। चलिए टाइम हो गया फिनिश। किसी को लॉजिक समझ में आया? किसी को लॉजिक समझ में आया क्वेश्चन नंबर यहां पर ट्वेल्व का? थोड़ा देख लिया जाए।
चलिए यहाँ पर देखिए लॉजिक बहुत खतरनाक लॉजिक है, बहुत खतरनाक लॉजिक है यहाँ पर। जैसे बेस्ट है, बी का प्लेस वैल्यू क्या होता है जीरो टू, ई का होता है जीरो फाइव, ठीक है, एस का होता है नाइनटीन और टी का होता है ट्वेंटी। क्या किया है, बस जीरो को क्या कर दिया है यहाँ पर कि ये आपको इधर से रिवर्स कर दिया, मतलब जीरो टू फिर नाइन फिर वन फिर फाइव जीरो, इस तरीके से ये आपका सजा दिया है। तो यहाँ देखिए माउस का होता है आपका थर्टीन फिफ्टीन ट्वेंटी वन नाइनटीन और जीरो फाइव, बस फाइव जीरो नाइन वन, समझ रहे हैं, इस तरीके से इसको रिवर्स में कर दिया है। तो आंसर आपका क्या होने वाला है, ऑप्शन नंबर टू, जो कि यहाँ पर हमारे सारे रॉक स्टार लोगों का करेक्ट आ रहा है, सब लोगों का करेक्ट आ रहा है। वेरी गुड, प्रैक्टिस चल रहा है मस्त। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, विद इन ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में आपको इसको भी सॉल्व करना है। यहां पर आपका क्या होगा, ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में कौन कौन लोग हैं जो इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे देख लेते हैं। चलिए हो गया आपका टाइम फिनिश। देखिए ये यहाँ पर लॉजिक क्या था आपका कि जैसे कि दो दो में बांट देना था, ये आपका दो में बांटना था, ये आपका दो में बांटना था, यहाँ से दो, ठीक है, दो दो में अगर आप बांटेंगे ना तो आप क्या देखेंगे यहाँ पर कि जैसे कि दो में बांटे ए बी आया, फिर आपका बी सी है, ठीक है, फिर आपका सी ए है, फिर आपका क्या आने वाला है यहाँ पर, फिर आपका ए बी आएगा, फिर आपका बी सी और सी ए, समझ रहे हैं। इस तरीके से देखिए ये आपका तीन सेम आया, उसी पैटर्न पे ये आ गया आपका दो दो में बांटने के बाद। इस तरीके से यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या आएगा, जो कि आप लोगों का आ रहा है ऑप्शन नंबर थ्री, सब लोगों का थ्री आ रहा है ना, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर्टीन आ चुका है आपके स्क्रीन पर, विद इन ट्वेंटी सेकेंड्स में इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर देना है। विद इन ट्वेंटी सेकेंड्स में क्या होने वाला है, और यहाँ हो गया टाइम फिनिश। देखिए ट्वेंटी सेकेंड से भी कम का ये क्वेश्चन था कि तीन इंक्रीज हुआ, पाँच इंक्रीज हुआ, सात इंक्रीज हुआ, अब आपका नौ इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होने वाला है, ट्वेंटी सेवन आपका करेक्ट हो जाएगा, very good. Question number fifteen, question number fifteen यहाँ पर आपको विद इन ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स में इसको सॉल्व करना है, इसको आपको अरेंज करना है सही, मतलब कि लॉजिकल सीक्वेंस में आपको अरेंज करना है।
25 सेकंड्स तो कुछ ज़्यादा ही आपको बोल दिए, 20 सेकंड्स में इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए आप, तब तो माने। क्वेश्चन बहुत इजी है तो मान 20 सेकंड्स काफ़ी है। देखिए यहाँ पर जब हम इसको पढ़ेंगे, जब भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करना तो सबसे पहले colony, member, city, state, family, एक समझ में आ गया कि यहाँ पर इंक्रीजिंग ऑर्डर में हो रहा है। तो सबसे पहले मेंबर, सबसे पहले मेंबर से बनकर होता है फैमिली तैयार। फैमिली जब होता है तो फैमिली से बनता है आपका कॉलोनी, बहुत सारे फैमिलीज आ गए, कॉलोनी बन गया, कॉलोनी से जो है सिटी बन गया, सिटी से स्टेट बन गया, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर 2 आपका करेक्ट है, जो कि यहाँ पर सब लोगों का सही आंसर आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 16, 16 में आपका क्या बनेगा विद इन ट्वेंटी, ट्वेंटी सेकेंड्स, उससे भी कम टाइम में आपका बन जाएगा। हालांकि मैं 20 सेकेंड्स ओवरऑल के लिए दे रहा हूँ, आप अगर 5 सेकेंड्स में बना ले, 10 सेकेंड्स में बना ले, ये आपकी मतलब कैपेबिलिटीज है। चलिए यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश। देखिए यहाँ पे लॉजिक क्या था कि दो दो इंक्रीज कर रहा था, टी से दो इंक्रीज हुआ, आई से दो इंक्रीज हुआ, आर से आपका दो इंक्रीज हुआ। अब हमको खोज लेना था यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर खोजना था तो ये वाला नहीं हो रहा था क्योंकि सोलह दो अठारह होता, तो यहाँ पे एस दिया हुआ है, ये आपका गलत हो गया। फिर आपका सात दो नौ ये भी आपका नहीं है, फिर आपका ये आपका करेक्ट हो जाएगा सात दो नौ, पाँच दो सात और तेरह दो पंद्रह, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, और 17 को आपको उड़ा देना है धुएं धुएं में 30 सेकंड्स के अंदर में। यहां पर आपको क्या होने वाला है करेक्ट आंसर, 30 सेकंड्स में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है आप लोगों को। आज का क्वेश्चन जो आप लोगों को इजी लग रहा है ना, कल मैंने आपको वीडियो में समझाया था ना कि क्वेश्चन इजी ही होते हैं दिमाग में, मतलब हाँ ठीक है चार पांच क्वेश्चन हार्ड आएगा, कभी कभी सेट में उसको भी ले लिया जाएगा, लेकिन आज का सेट आपका प्योर CHSL level का है, प्योर CHSL level का है, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर कितना मस्त लॉजिक है यहाँ पर 17 का कि 24 5 जा कितना होता है 120, 5 से डिविजिबल हुआ है और यहाँ पर 10 है, यानी कि 5 इंटू टू टेन हो गया। 16 6 का कितना होता है 96 होता है, यानी कि 6 बार में वो कट होता है, तो 6 इंटू टू करेंगे यहाँ 12 आ गया। अब यहाँ पर कितना आपका होना चाहिए जो आपका 10 आएगा, तो आपका 85 यहाँ पर होगा, तब ना 17 5 जा यहाँ पर 85 होता और इसका डबल यहाँ पर 10 हो जाता, यानी 85 आपका करेक्ट है। और देखिए यहाँ पर सब लोगों का जो है, प्रियांशु का कहना है कि सर पजल वाले क्वेश्चन नहीं बनते। देखो पजल वाले क्वेश्चंस के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस ये ध्यान रखना है कि या तो इसमें से ऐड कर कर आपके बनेंगे। देखिए ऐसे में नहीं आपका जाएगा क्वेश्चन, ऐसे में नहीं जाएगा, हमेशा आपका या तो इन तीनों को आपको प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई करके आपको एक रिजल्टेंट लाना है, नहीं तो आपको इधर से आपको जाना है, बस ये आपको ध्यान रखना। आपके सामने ही था कि हम ट्वेंटी देख रहे हैं, 120 देख रहे हैं और 10 देख रहे हैं। तो कम से कम इसको देखकर ये तो समझ में आए ना कि भाई 24 से ये डिविजिबल हो रहा है, यहाँ 16 से ये डिविजिबल हो रहा है और यहाँ पर 12 भी दिख रहा है। तो कॉमन सेंस आपका लगना चाहिए कि 16 6 जा है 96 होता है और यहाँ पर 12 दे रहा है, यानी कि हम इसको डबल कर दें। उसी तरीके से यहाँ पर 5 बार में हो रहा है, इसको हम डबल कर दिए। तो इस तरीके से आपका लॉजिक काम करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आ चुका है 18। अब 18 है आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन और इसको आपको 30 सेकेंड्स में बनाना है। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, 30 सेकेंड्स में आपको बना देना है इस क्वेश्चन को। 30 नहीं 45 सेकेंड्स लीजिए, क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल का ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। काउंटिंग फिगर होता है, आगे आएगा क्वेश्चन। चलिए यहाँ पर कितने कितने लोगों ने सॉल्व कर लिया इस क्वेश्चन को। यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने जो है यहाँ पर आप लोगों को सॉल्व कर लिया 18 का सी आंसर, जो कि यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। देखिए सिंपल सी बात है, ए जो है is the son of G, तो ए आपका सन है किसका, जी का यहाँ पर सन है। G is the only son of D, और जी जो है वो ओनली सन है किसका, डी का है आपका डी। और देखिए डी के बगल में हु दिया हुआ है, तो जब भी जिस भी लेटर के साथ हु लग जाए यानी कि वो उसके बारे में ही कह रहा है कि D who is the mother in law of C, तो यानी कि ये मदर इन लॉ है सी की, यानी कि इसकी पत्नी ये होगी सी, ठीक है ना, तभी तो होगा ना D who is the mother in law of C. F is the sister of A, यानी कि एफ जो है वो सिस्टर है किसकी, ए की है आपका, ठीक है। अब कह रहा है how is F related to C, तो यहाँ पर ये आपका क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली बात है यहाँ पर डॉटर हो जाएगा, बेटी हो जाएगी, तो बी जो है सी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं यहाँ पर करेंट एमीटर, और यहाँ पर जो है आपका नेक्स्ट क्या बनने वाला है, ये अच्छा क्वेश्चन है, नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पर आपका क्या होंगे, ये नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है, तो 15 सेकेंड्स में आपको बनाना है। चलिए यहां देखिए कि करंट का जो मेजरमेंट है, current is measured by ammeter, उसी तरीके से depth of ocean is measured by fathometer जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, फैदोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है काउंटिंग फिगर का, और यहां पर आपको काउंट करके बताना है कि यहां पर टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स आपके कितने हैं। टाइम है आपके सामने 30 सेकेंड्स का और आपको बताना है।
और यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश, यहाँ पर टाइम फिनिश हो गया आपका। यहाँ पर आपके बनने वाले हैं टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने, तो 18 आपके ट्रायंगल्स बनेंगे, ठीक है, 18 ट्रायंगल्स बन जाएंगे। देखिए ये फिगर आपका 3 ट्रायंगल्स बनाता है, तो यहाँ 3, यहाँ 3 से आपके बन जाएंगे, ठीक है, यहाँ यहाँ एक आपके आराम से हो जाएंगे, तो 8 ट्रायंगल्स तो यहीं से निकल कर सामने आ गए आपके, और इधर से आपका 4 ट्रायंगल बन जाएगा, तो समझे 8 4 12। और उसके बाद ये बड़ा वाला आपका ट्रायंगल दिया हुआ है, ये बड़ा वाला ट्रायंगल इधर से, फिर ये दिया हुआ है, ठीक है, अंदर से भी आपका 3-4 ट्रायंगल निकल जाएगा, ठीक है। तो टोटल जो है 18 ट्रायंगल्स जो है आपके यहाँ पर बन रहे हैं, ठीक है। तो 18 आपका करेक्ट है, जो कि यहाँ पर सब लोगों का सही आ रहा है। अब चलिए यहाँ पर हम लोगों का रीजनिंग सेक्शन जो है वो ख़त्म हो चुका है। और देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप लोगों का एक सेक्शन कंप्लीट है, इसका मतलब आप लोगों का अब काम क्या बचा है, ये वाला। मेरा टारगेट अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ इसका, ठीक है। तो जल्दी से जो लोग नहीं किए हैं इसको यहाँ पर टारगेट को पूरा करें, तब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट सेक्शन इंग्लिश सेक्शन पे, ठीक है। काउंटिंग फिगर का जहां तक बात रहा राजा चतुर-, अ, चक्रवर्ती, मैं काउंटिंग फिगर पे वीडियो बना चुका हूं आप आपके लिए, आप देख सकते हो टेली वहां पे आप, अ, वीडियो में जाके देखेंगे आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर जो है आप चलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेक्शन यानी कि इंग्लिश सेक्शन पे। तो तैयार हैं आप लोग? वेरी गुड। चलिए तो इंग्लिश सेक्शन आ चुका है। पहला question fill in the blanks है, क्या होगा जल्दी से इसको फिल कीजिए आप लोग। पहला क्वेश्चन आ चुका है, यहाँ पर क्या होगा जल्दी से। The teacher said disappointedly there is dash in my class who can solve this problem. क्या होगा यहाँ पर जल्दी से। और देखिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर आने वाला है नोबडी, कि the teacher said disappointedly there is nobody in my class who can solve this problem, ठीक है। तो यहाँ पर नोबडी आपका करेक्ट आंसर आएगा, जो कि सब लोगों का सही है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आ चुका है, to make a sharp sound और series of sound as a result of hard object striking another, ठीक है। तो ये आपको बताना है, ईडियम का क्वेश्चन है। चलिए यहां पर आपका आंसर क्या होने वाला है, राइट आंसर यहां पर आपका क्या हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है करेक्ट आंसर यहां पर होने वाला है आपका क्लैक, ठीक है, क्लैक आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर हम चलते हैं, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, इसमें से कौन आपका करेक्ट वर्ड लिखा हुआ है ये आपको बताना है। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, किसका स्पेलिंग आपको सही दिख रहा है।
यहां पर आपका क्या होने वाला है, जल्दी से इसको बताइए। राइट आंसर यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डाइसेंट्री जो है इसका स्पेलिंग आपका करेक्ट है, ठीक है। पेचिस होता है आव एक तरह से, प्रवाहिका ये सब होता है इसका, तो डाइसेंट्री जो है ये आपका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है, बाकी सब आपके रॉन्ग यहां पर लिखे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। यहां पर आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन है, तो यहां पर आपके क्या बनने वाले हैं, विद इन 15 सेकंड्स में इसको बनाना है आपको। चलिए यहां पर आपके सामने चैलेंज डाल दिए है क्वेश्चन का, विद इन 15 सेकंड्स में कितने लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए 15 सेकंड्स हो गया, कितने लोग हैं यहां पर जो इस क्वेश्चन को करेक्ट बना रहे हैं, कितने लोग हैं? तो देखिए यहां पर the professor said to the student, said to the, said to the आ गया, तो ये आपका डायरेक्ट है, इनडायरेक्ट में सेड टू the नहीं होता है, तो ये एलिमिनेट, ये एलिमिनेट, यानी कि दो ऑप्शंस तो आपके डायरेक्ट एलिमिनेट हो गए। The professor advise the student to work hard if they wanted to pass the test, यहां पर दिया हुआ है आपका the professor inform the student to work hard if you want, तो ये आपका गलत हो जाएगा क्योंकि यू जो है ये आपका दे में चेंज होगा, तो यानी कि ये आपका एलिमिनेट, ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका करेक्ट है। देखिए यहां पर सबका सी आंसर करेक्ट में आ रहा है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर यहां पर 24 आ चुका है आपके स्क्रीन पर, 24 बनाना स्टार्ट कीजिए। यहां पर सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है, क्या होगा करेक्ट आंसर यहां पर? 15 सेकेंड्स का ये क्वेश्चन है, टाइम हो गया आपका फिनिश, वेरी गुड। स्पीड में अगर आपको SSC Crackers पे जो टेस्ट होता है उसमें आप चाहते हैं अपने आप को सस्टेन करना, स्पीड आपको लाना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको प्रॉमिस किया था ना कि जो 10 सेट था उस 10 सेट में हमने धीरे धीरे सॉल्व किया, लेकिन अब हम लोगों को स्पीड बनाना है और 20 सेट्स के बाद हम लोगों को इससे भी कम टाइम आपको देंगे, 10 सेकेंड्स देंगे। मतलब इस तरीके से प्रिपेयर करवा के आपको एग्जाम में भेजेंगे कि क्वेश्चन देखते धुआं धुआं उड़ा देना है आपको। देखिए यहां पर आपका सेंटेंस का शुरुआत हो रहा है हैड के साथ, कंडीशनल सेंटेंस है, यानी कि हैड आ गया तो वुड आपका लगना है, वुड हैव, वुड हैव आपका यहां दिया हुआ है, बी आपका करेक्ट हो जाएगा और सबका यहां पर सही आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन 26, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपको बताना है। यहां पर किसका स्पेलिंग आपको गलत दिख रहा है, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, यहां पर स्पेलिंग किसका गलत है, जल्दी से इसका आंसर दें आप लोग।
और राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? यस, ये इसका लैबोरेटरी का स्पेलिंग आपका गलत लिखा हुआ है। लैबोरेटरी का स्पेलिंग क्या होता है आपका? L A B O R A T O R Y, laboratory, यहाँ डबल आर लगा दिया है, गलत स्पेलिंग है। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 27 आ चुका है आपके स्क्रीन पर। चलिए 27 क्वेश्चन नंबर आ चुका है, इसको जल्दी से आपको बताना है। कॉमन एरर का क्वेश्चन है, इसमें गलत कहाँ आपको दिख रहा है, गलत कहाँ है, यहाँ कहाँ गलत है? वेरी गुड, टाइम अप हो चुका है। देखिए यहाँ पर आपका प्रोहिबिटेड ऑफ जो है ये गलत है, क्योंकि प्रोहिबिट के साथ जो है प्रीपोजिशन फ्रॉम आपका लगता है, ठीक है, तो ऑफ की जगह फ्रॉम होगा कि employees are prohibited from smoking on company's property आपका करेक्ट हो जाएगा। वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 28 आ चुका है। एंटोनिम्स आपको बताना है स्टीड फास्ट का, स्टीड फास्ट का एंटोनिम्स क्या होता है? चलिए जल्दी से इसका आंसर देना स्टार्ट करें। स्टीड फास्ट का एंटोनिम्स क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा वेवरिंग जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। स्टीड फास्ट का हो जाएगा करेक्ट एंटोनिम्स वेवरिंग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 29 आ चुका है, फिर आपको एंटोनिम्स बताना है कॉन्साइटेड का, कॉन्साइटेड का एंटोनिम्स क्या होता है। नेक्स्ट आ चुका है कॉन्साइटेड, कॉन्साइटेड का यहाँ पर आपका एंटोनिम्स क्या होगा? एक तरह से घमंडी होता है, समझ रहे हैं, इसका मतलब, इसका मतलब इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? मॉडेस्ट, ठीक है ना, मॉडेस्ट, विनम्र। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर थर्टी। थर्टी में आपको क्या बताना है, कॉमन एरर का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपका कौन सा एरर है, यहाँ पर जल्दी से बताइए, जल्दी से start, your time starts now. और कल आपके धमाकेदार तीन चार आपके लाइव सेशन होने वाले हैं, ठीक है। जीके का हंड्रेड क्वेश्चंस का कलेक्शन कर लिए है, कुछ कुछ नए क्वेश्चंस हैं तो उसको भी देना बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है। टाइम हो चुका है अब। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Children enjoy listening, children enjoy listening to ghost stories specially on Halloween night. देखिए तो ये कोई स्पेसिफिक नाइट के बारे में बात हो रहा है, तो यहाँ पर इसके पहले द, ठीक है, the definite article यहाँ लगाना जरूरी है, तो द आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका करेक्ट होने वाला है। और बहुत सारे बच्चे हैं जो कि ए आंसर दे रहे हैं, इसका मतलब कि इस क्वेश्चन में आप क्लीन बोल्ड हो गए। चलिए मैं देख रहा हूं यहाँ पर कि बहुत सारे लोग हैं कि यहाँ पर ए ए आंसर दे रहे हैं, ठीक है, जबकि यहाँ पर हैलोइन नाइट जो है इसके पहले आपका आर्टिकल द लगेगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपका sentence improvement, sorry sentence rearrangement का। सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है, जल्दी से इसको सॉल्व करें आप लोग। यहां पर आपके क्या होने वाले हैं, चलिए हो गया आपका टाइम फिनिश। देखिए ये आपका बट से कभी भी सेंटेंस का शुरुआत नहीं होगा। I was in conversation with Ruskin Bond, he was suppose to fly back, और exactly one year ago in May 2019 we in Kolkata were preparing for cyclone Fani. देखिए तो सेंटेंस का शुरुआत आपका एस से होने वाला है, ठीक है, तो यानी कि ये, ये और आपका ये दो बचा, इसमें से कौन होगा आपका। नेक्स्ट हम चेक कर लेंगे, क्यू क्यू भी सेम सेम है, यानी कि I was और उसके बाद आपका आर और पी में है, ठीक है, तो आपका क्या आएगा पहले, ही वॉज सपोज, उसके बाद आपका बट आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको जाने की बात हो रही थी लेकिन वो कैंसिल हो गया, तो कहीं ना कहीं ए जो है आपका करेक्ट होगा और यहाँ पर सब का जो है आंसर जो है वो करेक्ट आ रहा है। नेक्स्ट आ चुका है आपके सामने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, और इसको भी जल्दी से आपको सॉल्व करना है। यहाँ पर एक्टिव पैसिव का क्वेश्चन है, इसीलिए इसको विद इन 15 सेकेंड्स में आपको बनाना है, क्योंकि मुझे लगता है कि एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट का इतना प्रैक्टिस आपका हो चुका है कि आप लोग इस क्वेश्चन को 15 से मतलब 15 सेकंड में आप सॉल्व कर दोगे। चलिए टाइम हो गया फिनिश। यहाँ देखिए क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ था कि the class was not attended by some student, ठीक है, यहाँ पर क्या है, class was not attended by some students, आपका क्या होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, यहाँ पर आपका होने वाला है, देखिए यहाँ पर डू तो आपका होगा नहीं क्योंकि ये पहले से ही पास्ट में है, आर आपका होगा नहीं, यहाँ पे वाज है और यहाँ पर डीड है, तो आप अच्छे से जान रहे हो वाज आपका लगेगा नहीं, ठीक है, यहाँ पर डीड जो है ये आपका करेक्ट आएगा, ठीक है, तो यही आपका करेक्ट होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 33, 33 में आपका क्या हो जाएगा, फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है, ऑन इंटरिंग डैश रूम। चलिए 10 सेकंड से ज्यादा का ये क्वेश्चन नहीं था, तो यहां हो जाएगा ऑन इंटरिंग द रूम, ठीक है, जब वो इंटर किया रूम में, ओके, तो द आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 34, सिनोनिम्स आपको बताना है गार्निश का, गार्निश का सिनोनिम्स क्या होता है, जल्दी जल्दी फास्ट। सर आपका घर कहाँ है? अरे ट्रेन के बगल में है, पों पों करते रहता है।
चलिए टाइम हो गया फिनिश। गार्निश का क्या हो जाएगा सिनोनिम्स? डेकोरेट आपका करेक्ट हो जाएगा। गार्निश का मतलब भी सजाना होता है, डेकोरेट करना होता है। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 35 आ चुका है कि someone who who gets annoyed easily, जो बहुत जल्दी आपको इरिटेट हो जाता है, क्या होगा करेक्ट आंसर? और यहां पर आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? इरेसिबल जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। ये एक नया टर्म है, इसको आप याद कर लें। इरेसिबल जो है आपका राइट आंसर है, जो जल्दी इरिटेट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 36 पे। टू टेक एक्सेप्शन टू, ये आपका इडियम है, यहां पर आपका क्या होने वाला है? टेक एक्सेप्शन टू, और यहां पर करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कि ऑब्जेक्ट स्ट्रांगली टू जो है ये इसका इडियम होता है, ठीक है। टेक एक्सेप्शन टू मतलब कि अपोज जो है बहुत तगड़े तरीके से करना, ठीक है। नेक्स्ट आ चुका है आपका सिनोनिम्स। फिजिबल का सिनोनिम्स क्या होगा? फिजिबल का सिनोनिम्स क्या होने वाला है गाइस? फिजिबल का सिनोनिम्स, चलिए 15 सेकंड्स का टाइम है। फिजिबल का सिनोनिम्स यहां पर कौन कौन लोग है जो बता सकता है जल्दी? वेरी गुड, करेक्ट आंसर यहां पर क्या आ चुका है? प्रैक्टिकल आपका सही है, प्रैक्टिकल। फिजिबल का मतलब प्रैक्टिकल। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके स्क्रीन पर, यहां पर सेंटेंस इंप्रूवमेंट का। चलिए 20 सेकंड्स का टाइम है, कितने लोग हैं जो 20 सेकंड्स में इस क्वेश्चन का जवाब देंगे? और स्पीड से आप लोगों का आंसर आ रहा है, वेरी गुड। वो तो लास्ट में पता चलेगा कि कट ऑफ कितना कितना लोगों का आ रहा है, कौन लोग पास कर रहे हैं, क्योंकि आज देखिए आपको यह भी बताना है कि क्वेश्चन अगर ईजी रहेगा तो किस तरीके से कट ऑफ ऊपर जाता है। चलिए टाइम हो गया फिनिश। यहां देखिए both of our excited parents delight as the fact this, ठीक है। तो delights as the fact this की जगह आपका क्या होना चाहिए था? Parents delight in the fact that, ठीक है, ये आपका करेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका करेक्ट है और सबका भी करेक्ट है यहां पर। चलिए यहां पर आ चुका है सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन, जल्दी से यहां बनाइए। सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है, क्या होने वाला है यहां पर?
और यहाँ हो गया टाइम फिनिश। देखिए सेंटेंस की शुरुआत होने वाली है क्यू से कि nowadays food allergy is a major issue faced by many people. उसके बाद क्या आएगा, research has shown that one is thirteen children have at least one food allergy. ठीक है, नेक्स्ट आपका food allergies are often hidden and can be difficult to spot. इस तरीके से ऑप्शन नंबर टू जो है ये आपका करेक्ट सीक्वेंस है। और इंग्लिश का last question at variance with, at variance with का इडियम क्या होता है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एट वेरिएंस विथ का इडियम क्या होने वाला है? और देखिए राइट आंसर होने वाला है एट वेरिएंस विथ का इडियम होता है इन अपोजिट। ठीक है, इन अपोजिट जो है या in a state of conflict, ये आपका इडियम होता है। ठीक है, तो चलिए इस तरीके से जो है हमारा जो है यहाँ पर इंग्लिश सेक्शन भी कंप्लीट हो चुका है। तो गाइज आप लोग रेडी हैं जीके के लिए? रेडी हैं आप लोग जीके के लिए? यस या नो? यस और नो जीके के लिए रेडी हैं? स्टार्ट करें हम लोग? चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग जीके के लिए। चलिए पहला क्वेश्चन आ चुका है जीके का, आज बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, इसके लिए आपको पूरे तरीके से प्रिपेयर रहना है। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर 41। ठीक है, 41 में क्या है कि limbs of frog, lizard, bird and humans are example of dash organ. क्या होगा करेक्ट आंसर यहां पर? मेढक, छिपकली, पक्षी और मानव के अंग डैश अंगों के उदाहरण हैं। तो क्या होने वाला है करेक्ट? यस सर, सब लोग रेडी हैं, वेरी गुड। आज आपका जीके का क्वेश्चन बहुत अच्छा लिया है मैंने। ठीक है, देखिए तो यहाँ पे हो जाएगा होमोलोगस जो है ये आपका करेक्ट है। ठीक है, limbs of frog, lizard, bird and humans are example of which organ? तो होमोलोगस ऑर्गन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि pepsin in an enzymes that digest. Okay, तो पेप्सिन एक एंजाइम है जो डैश को पचाता है। किसको पचाता है भाई? क्या होगा करेक्ट आंसर? पेप्सिन का काम क्या है? पेप्सिन जो है एक एंजाइम है जो कि पचाता है, क्या डाइजेस्ट करवाता है, क्या होगा? चलिए राइट आंसर होने वाला है प्रोटीन। ठीक है, pepsin is an enzyme that digest protein. Very good. Next question आपके स्क्रीन पर चल रहा है, pollination by bird is called. ठीक है, पक्षियों द्वारा परागण को कहते हैं, किसको कहते हैं, क्या कहते हैं भाई, क्या हो जाएगा guys? Pollination by birds is called what? What is the right answer?
टाइम हो चुका है फिनिश। ऑर्निथोफोली जो है फिली आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ornithophily. Next question 44, amount of light entering into eye can be control and regulated by. तो ठीक है, जो लाइट इंटर करता है हमारे आंखों में वो कंट्रोल करना और उसको रेगुलेट करना किसका काम होता है, क्या होगा आंसर? 10 सेकेंड्स का आपको टाइम है, जल्दी से बताइए कि आंखों में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को डैश द्वारा नियंत्रित और नियंत्रित किया जा सकता है। क्या होगा, क्या होगा? तो प्यूपिल जो है आपका राइट आंसर है, यही कंट्रोल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, which cell in our body are popularly called soldiers of the human body. तो यहां पर राइट आंसर क्या होने वाला है आपका? WBC, white blood cell, white blood cell यहां पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा rearing silk worm is known as, क्या होगा यहां पर आंसर? रेशम के कीड़े के रूप में जाने जाते हैं। 10 सेकेंड्स जल्दी। और राइट आंसर होने वाला है आपका सेरीकल्चर जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the study related to the plant being used as vegetable is called. ठीक है, क्या होगा यहां पर correct answer? Very good, the study related to the plant being used as vegetable is called. और is called क्या होने वाला है यहां पर correct answer? Right answer option number D, olericulture जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है smallest blood vessels which are one cell thick are called. ठीक है, यहां पर आपका क्या हो जाएगा? The smallest blood vessels which are one cell thick are called. सबसे छोटी रक्त वाहिकाएं जो एक कोशिका मोटी होती हैं उन्हें डैश कहा जाता है। तो क्या होता है, किसको पता है इसका आंसर? आज कहने क्वेश्चंस बायोलॉजी से उठाए हैं अच्छा खासा। यहाँ पर क्या होने वाला है करेक्ट आंसर आपका? वेरी गुड, यहाँ पर जो आपका आंसर आ रहा है कैपिलरीज। देखो नहीं आ रहा है, यहाँ पर आप अटेम्प्ट लो, अगर आपको लगता है कि आर्टरीज है या वेन है या कैपिलरीज है, अटेम्प्ट लो, गलत होगा उसको आप सीखने का मौका मिलेगा आपको, समझ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 49, the alimentary canal is a long tube that extends from, that extends from what, that extends from what, क्या होगा यहाँ पर right answer? That extends from, माउथ टू एनस जो है ये आपका राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट है आपका which is the long, longest part of alimentary canal. ठीक है, तो ये आपको बताना है कि एलिमेंट्री नहर का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है। तो सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है? सबसे लंबा हिस्सा जो है वो है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि who invented water turbine. Water turbine की खोज करने का श्रेय किसे जाता है? किसने खोज की है, इन्वेंटेड किया है, आविष्कार किया है वाटर टरबाइन को, किसने किया है? तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? किसने वाटर टरबाइन को इन्वेंट किया है? तो बेनोइट फोर न्यूरन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है instrument for measuring light intensity is called. तो प्रकाश की तीव्रता मापने के उपकरण को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? क्या होगा? Instrument for measuring light intensity is called. Right answer आपका होने वाला है ल्यूसीमीटर कहते हैं। ठीक है, याद कर लेंगे आप लोग कि instrument for measuring light intensity is called ल्यूसीमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of the book Rajatarangini. Rajatarangini पुस्तक के लेखक कौन है? क्या होगा? Any idea? और राइट आंसर होने वाला है आपका कलहना जो है आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका in which part of the Indian constitution are centre state relation mentioned. तो भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य संबंधों का उल्लेख किया गया है? किस भाग में किया गया है? क्या होगा यहां पर आंसर? नहीं आता है कोई बात नहीं है, अटेम्प्ट लो, अटेम्प्ट लो, कम से कम अटेम्प्ट लो, यहां पर कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ सॉरी यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो पार्ट 11 में है आपका और आर्टिकल 245 से लेकर टू फोर्टी टू फिफ्टी फाइव में है आपका। ठीक है, सेंटर और स्टेट रिलेशन यहाँ पर मेंशन्ड है। नेक्स्ट है आपका, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि who was the first female chief justice of a state high court in India. तो भारत के, भारत में एक राज्य उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? क्या होगा? पहली मुख्य न्यायाधीश कौन थी? क्या होने वाला है यहां पर? काफी इंपॉर्टेंट है।
राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लीला सेठ जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who started the Asiatic Society of Bengal in 1784? तो 1784 में बंगाल की एशियाटिक, एशियाटिक सोसाइटी की शुरुआत किसने की थी? किसने की थी? याद ही कर लेना आपको, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, इस पे बेस्ड मैंने वीडियो भी बनाए हैं, मुझे खुद को नहीं मालूम है मैंने कितने वीडियो बनाए हैं। तो आप लोगों का काम है कि अगर आप फ्री बैठे हैं तो आप मेरे वीडियोस को देखते रहें कि प्रीवियस में कौन-कौन से बने हैं आपको, ठीक है, पिछले 3-4 महीने का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? विलियम जोन्स जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in which year, in which year did independent India win its first Olympic gold medal? तो स्वतंत्र भारत में अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक किस वर्ष जीता था भारत ने? किस वर्ष जीता था? और ऐसे ही ऐसे ही क्वेश्चन जो है आपका टीसीएस टारगेट करता है, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और कल का जो आपका मैं जीके का क्वेश्चन आपका टेस्ट लेने वाला हूँ कितने बजे से, तो शाम के 3 बजे से आपका टेस्ट लेंगे, शाम के 3 बजे से कल आपका बहुत ज़बरदस्त सेशन आपका होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 1948 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है आपका कि which of the following articles of the Indian constitution deals with the uniform civil code. तो भारत के किस संविधान में जो है यहाँ पर लेख है यूनिफॉर्म सिविल कोड से संबंधित, किस आर्टिकल में मेंशन है? Which of the following articles of the Indian constitution deals with the uniform civil code? और यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? आर्टिकल 44 है आपका, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Manas tiger reserve is located in which Indian state? तो मानस टाइगर रिजर्व ये भारत के किस राज्य में है? मानस टाइगर रिजर्व कहाँ है ये Manas tiger reserve? Right answer क्या हो जाएगा? असम है आपका। और जीके का हमारा लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर कि where, where were the first headquarter of Arya Samaj, ठीक है, आर्य समाज का पहला हेडक्वार्टर कहाँ है? क्या होगा correct answer? First headquarter of Arya Samaj. यहां पर राइट आंसर आपका क्या होने वाला है? जल्दी से इसका आंसर दीजिए। आर्य समाज का हेडक्वार्टर कहाँ है, क्या होने वाला है यहाँ पर? ठीक है, सबसे पहले तो जानिए आर्य समाज के फाउंडर कौन है? दयानंद सरस्वती हैं। कब ये फाउंडेड हुआ था? तो 10 अप्रैल 1875 में हुआ था। और इसका हेडक्वार्टर अगर हम बात करें यहाँ पर इसके हेडक्वार्टर की, तो देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है कि जो जब ये फाउंडेड हुआ था तो वो बम्बे में हुआ था, और उसके बाद जो है यहाँ पहला, यहाँ पर आपसे पहला हेडक्वार्टर पूछ रहा है, तो बाद में क्या हुआ कि इसके हेडक्वार्टर को शिफ्ट किया गया कहाँ पे, तो लाहौर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लाहौर जो है फाउंडेड आपका बॉम्बे में हुआ है, लेकिन जो पहला हेडक्वार्टर है वो आपका कहाँ है, तो लाहौर में था। अब की बात करें प्रेजेंट टाइम की बात करें तो प्रेजेंट टाइम पे इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली में है, समझ गए, न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली में है आपका, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से जो है आपका ये सेट जो है, set number mock test all India mock test 12 खत्म होता है। अब टाइम आ चुका है आपको कट ऑफ बताने का कि कितने लोग इस एग्जाम में कट ऑफ क्लियर किए हैं, ठीक है। SSC Crackers पे जो MOCK TEST हो रहा है आपके लिए, उस पे उसका कितना कट ऑफ है, तो देखिए मैं आपको बता दूं यहाँ पर कट ऑफ की जहाँ तक बात रही तो देखिए रीजनिंग का जो इस जिस लेवल का क्वेश्चन था, तो मेरा अपना मानना है कि रीजनिंग में किसी भी स्टूडेंट का 18 से कम नहीं आना चाहिए। अगर 18 से कम आ रहा है तो कहीं ना कहीं चिंता का विषय है, प्रैक्टिस थोड़ा सा और आपको करना पड़ेगा। और प्रैक्टिस कहाँ से करना है, तो चैनल पर आपको डेली MOCK TEST है, घर पर पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। तो 18 आपका रीजनिंग के लिए काफ़ी है। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में देखिए यहाँ पर आपका जो है 16 नंबर यानी कि 16 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए इंग्लिश में। और देखिए जीके का जो क्वेश्चन था, जीके में एटलीस्ट 15 तो आपका होना ही होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो टोटल 49 जो है आपका करेक्ट आंसर हो रहा है, ठीक है, 49। तो 49 इसको जो है आप कर सकते हैं 50, ठीक है। 50 यानी कि 50 मार्क्स आपके होने चाहिए, 50 मार्क्स ये आपका मिनिमम कट ऑफ है। और सिलेक्शन के लिए जो कट ऑफ की बात करें तो वो है आपका 54। ओवरऑल कट ऑफ के बारे में बात करें तो 54 आपका कट ऑफ है ओवरऑल का, ठीक है। और ये हो गया आपका पासिंग कट ऑफ 50। चलिए, और यहाँ पर अब हम स्कोर के बारे में देख लें हमारे धुरंधर लोगों का कितना कितना स्कोर है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर जो है कट ऑफ देखिए, बाप रे बाप, यहाँ पर आ रहा है आपका पारुल 56। देखिए हमारे सुपरस्टार लोगों का पारुल 56, जया जायसवाल 54, आदित्य पांडे 57, दीपा कुमारी 55, पारुल 56, धुरीन 55, साधना 53, अनीत राज 56, अनुज सागर 55, धुरीन 55, मोना आशु 55, यहाँ पर कल्पना अग्रवाल 56, क्या बात है, कार्तिक 56, कोमल 49, सुजाता 45, राखी 56, शुभांगी 51, ठीक है, अनुज आ, कल्पना 56, भास्कर 54, ठीक है, और गुंजन 52, उसके बाद है आपका प्रिंस 52, प्रतीक 55, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कौन कौन है यहाँ पर, शताब्दी 56, उदित 54, उदित अग्रवाल, ठीक है, विदुषी 52, यहाँ पर राकेश कुमार 56, अनुषा 53 यहाँ पर, उसके बाद निर्जा 56 है, वेरी गुड। उसके बाद आप देखें तो और अच्छा दोबारा दोबारा आप लोग कमेंट ना करें क्योंकि बार बार वही आंसर दिख रहा है। रजनीगंधा 55, रजनीगंधा फुल द जोश, सचिन वीके 55, प्रियांशु 48, वेरी गुड। चलिए संदीप पाल यहाँ पर कितना है आपका, संदीप संदीप पाल का very good 52। Durbesh Khan, sir today is my birthday, wow Durbesh Khan का आज बर्थडे है, हैप्पी बर्थडे दुर्बेश खान, जन्मदिन की आपकी आपको हार्दिक शुभकामनाएं, happy birthday to you. Next है आपका कार्तिक 56। चलिए बहुत सही है, सब लोगों का परफॉर्मेंस जबरदस्त है यहाँ पर। कल सर देखिए, कल के बारे में थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको अपडेट कर देता हूँ। सुनिए, कल मेरा अपना मानना है कि कल मैं आपसे चाहता हूँ कि मैं फरवरी मंथ का करंट अफेयर्स का आपसे एक जो है आपका रिवीजन टेस्ट लूँ। दूसरा जो है आपका टेस्ट मैं लेना चाह रहा हूँ आपका स्टैटिक जीके का, ठीक है, स्टैटिक जीके का, जहाँ पर आपका जीके वाला जो है ये मैं आपका लेना चाह रहा हूँ, दो आपका मैराथन टेस्ट लेना चाह रहा हूँ, ठीक है। हो सके तो करंट अफेयर्स आपका हमें आपका फरवरी का नहीं लें, लेकिन यहाँ पर आप समझिए कि जो भी होंगे 12 बजे के बाद ही होगा। 12 बजे के पहले मैं कोई कमिटमेंट इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि मेरा सोने और उठने का टाइमिंग थोड़ा मिसमैच हो जाता है, ठीक है। तो जो भी होगा टेलीग्राम पे बस आपको अपडेट करवा देंगे, ठीक है, टेलीग्राम पे अपडेट करवा देंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल मैं चलता हूँ, लाइव सेशन को ख़त्म करते हैं। कल आपसे मिलते हैं वापस से एक नए टेस्ट में एक नए मॉक के साथ। तब तक के लिए all the best, good night and love you all.